रात कितनी भी काली हो मगर सूरज को उगने से कब रोक पाई है। नमस्कार, जय हिंद साथियों, मैं हूं आपका दोस्त Kavi Aadi Ganesh. प्रारंभ करते हैं, ये अगली सीरीज है अपनी विभिन्न परीक्षाओं में पूछे गए सवालों की, जिसके अंदर हम Rajasthan Gk की बात कर रहे हैं। इसके अंदर हम इतिहास, भूगोल, राजनीति और कला एवं संस्कृति से जुड़े हुए तमाम सवालों का संकलन है जो कर रहे हैं, और ज़्यादातर घूम फिर के सभी परीक्षाओं में ये सवाल है जो पूछे जाते हैं। विशेष तौर से आगामी जो Reet परीक्षा होने वाली है उसके लिए बहुत महत्वपूर्ण है। पटवार के लिए, RS, first grade, second grade, ग्राम सेवक, वनपाल वगैरह इत्यादि के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो आपको क्या करना है, लाइक कर देना है वीडियो को, सभी ग्रुप में सभी साथियों के साथ शेयर कर देना है, और पहली बार चैनल पर देख रहे हैं तो सब्सक्राइब करके आपको बेल आइकन को क्लिक कर लेना ताकि आने वाली वीडियोज़ की सूचना आपको मिलती रहे। और अपना टेलीग्राम चैनल भी है Kavi Aadi Ganesh हिंदी नाम से, जिसमें हज़ार से ज़्यादा लोग जुड़े हुए हैं, तो डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, उसको भी आप ज्वाइन कर सकते हैं। प्रारंभ करते हैं आज के सवालों को। आज का पहला सवाल है अपना, कालीबंगा सभ्यता को सर्वप्रथम प्रकाश में लाने का श्रेय दिया जा सकता है बीबी लाल को, बी के थापर को, एम डी खरे को, अमलानंद घोष को। ये सवाल कई बार पूछा गया परीक्षाओं में, तो किसको दिया जाता है? चार नंबर विकल्प होगा अपना, अमलानंद घोष को। इनको कालीबंगा सभ्यता को सर्वप्रथम प्रकाश में लाने का श्रेय दिया जाता है। दूसरा सवाल देखिए, निम्नांकित में से किस इतिहासवेत्ता ने कालीबंगा को सिंधु घाटी साम्राज्य की तीसरी राजधानी कहा है? जी एच ओझा ने, श्यामलदास ने, दशरथ शर्मा ने या फिर दयाराम साहनी ने। तो कौन सा वो इतिहासकार है जिसने कालीबंगा को सिंधु घाटी साम्राज्य की तीसरी तृतीय राजधानी कहा है? उत्तर हो जाएगा अपना तीन नंबर, दशरथ शर्मा साहब ने। ठीक है, अगला सवाल देखिए, निम्नांकित में से राजस्थान में किस स्थान से सैंधवकालीन अवशेष प्राप्त हुए हैं? बालाथल से, गणेश्वर से, गिलुंड से या फिर कालीबंगा से? तो राजस्थान में सैंधवकालीन जो अवशेष है वो कहाँ से प्राप्त हुए, किस स्थान से? चार नंबर, कालीबंगा से प्राप्त हुए हैं, यहाँ देखने को मिलते हैं। अगला अपना सवाल है, गणेश्वर सभ्यता के अवशेष चिन्ह उपस्थित है भीलवाड़ा में, हनुमानगढ़ में, सीकर में या फिर उदयपुर में।
तो आसान सा सवाल है, गणेश्वर सभ्यता कहाँ से जुड़ी हुई है? तीन नंबर सीकर से। ठीक है, अगला सवाल देखिए, उत्तर कमेंट करते चलें, लाइक शेयर नहीं किया तो ज़रूर करें आप। अभिलेख, अभिलेख जो प्राचीन राजस्थान में भागवत संप्रदाय के प्रभाव की पुष्टि करता है, वो अभिलेख कौन सा है जो प्राचीन राजस्थान में भागवत संप्रदाय होने की क्या करता है, इसके प्रभाव की पुष्टि करता है? घोसुंडी अभिलेख, बुचकला अभिलेख, हेलियोडोरस का बेसनगर अभिलेख या फिर घटियाला अभिलेख। आर एस दो हज़ार सोलह में पूछा गया सवाल है। तो कौन सा अभिलेख हो जाएगा? एक नंबर अपना घोसुंडी अभिलेख है जो ये पुष्टि करता है कि प्राचीन राजस्थान में भागवत संप्रदाय का प्रभाव यहाँ पर रहा है। अगला सवाल देखिए, जयपुर को गुलाबी रंग निम्न द्वारा दिया गया, या इनमें से गुलाबी रंग जो जयपुर को किसने दिया? महाराजा ईश्वरी सिंह ने, महाराजा माधो सिंह ने, या महाराजा सवाई राम सिंह ने, या फिर महाराजा सवाई जय सिंह ने। तो किसने दिया? उत्तर हो जाएगा अपना तीन नंबर, महाराजा सवाई राम सिंह ने। आगे देखिए, अपना अगला सवाल है, जोधपुर स्थित रूपायन संस्था का मुख्य कार्य है ग्रामोत्थान, लोक संस्कृति का उन्नयन, रेगिस्तान पर नियंत्रण या फिर नगर विकास। बताइए क्या होगा, मुख्य काम क्या है रूपायन संस्था का? उत्तर हो जाएगा दो नंबर, लोक संस्कृति का उन्नयन करना ही मुख्य काम है रूपायन संस्था का। और पूछ लिया जाए कहाँ पर है ये संस्था, तो ये जोधपुर में स्थित है। अगला सवाल है अपना, राजस्थान के विख्यात इतिहासकार जो एक समाज सुधारक भी थे, इतिहासकार के साथ साथ क्या थे, समाज सुधारक थे, कौन है इनमें से? Mankaran Sharda, Harbilas Sharda, C K F Waltair या फिर जमनालाल बजाज। तो क्या उत्तर हो जाएगा? उत्तर हो जाएगा यहाँ पर अपना दो नंबर, हरविला-, हरविलास शारदा। ठीक है, अगला सवाल देखिए, सवाल है, राजस्थान की भाषा के लिए राजस्थानी शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम किसने किया? राजस्थानी भाषा के लिए राजस्थानी शब्द का प्रयोग तो कवि कुशल लाभ ने, सूर्यमल मिश्रण ने, जॉर्ज अब्राहम ने या फिर जेम्स टोड ने। सबसे पहले किसने किया? ये कृषि पर्यवेक्षक 2019 में जो परीक्षा हुई उसमें आया हुआ है। तो उत्तर हो जाएगा यहाँ पर तीन नंबर, जॉर्ज अब्राहम साहब ने किया था। अगला सवाल है अपना, पीथल द्वारा डिंगल भाषा में लिखे गए ग्रंथ हैं। अब देखो इस प्रकार से भी सवाल पूछा जा सकता है, पीथल नाम से, पीथल उपनाम से कौन रचनाएं करते थे वो आप कमेंट करके बताना, या फिर आप रचनाएं देख के अंदाज लगा लेंगे। पीथल द्वारा डिंगल भाषा में लिखे गए ग्रंथ हैं गंगा लहरी, वेली कृष्ण रुक्मणी, हरिरास या एक व दो दोनों। बताइए। ये सेकंड ग्रेड 2010 में भी आया हुआ है और बेली कृष्ण रुक्मणी ये तो कई बार पूछा गया है अलग से सिंगल। उत्तर हो जाएगा यहाँ पर चार नंबर, एक व दो दोनों। ये पीथल द्वारा डिंगल भाषा में लिखे ग्रंथ है और पीथल उपनाम से कौन लिखते थे वो आप बताना। अगला सवाल है अपना, बुद्धि विलास ग्रंथ के लेखक हैं कृष्णा आढ़ा, बखतराम शाह, बांकीदास या फिर नरोत्तम। सेकंड ग्रेड 2019 में पूछा गया सवाल है। उत्तर हो जाएगा यहाँ पर दो नंबर, बखतराम शाह है। ठीक है, अगला सवाल देखिए आप, किसका लेखक वीरभाण था? इनमें से किसका लेखक वीरभाण था? वंश भास्कर का, अभ्युदय का, सूरज प्रकाश का या फिर राज रूपक का। उत्तर हो जाएगा चार नंबर, राज रूपक का राइटर अपने कौन है? वीर भाण। अगला सवाल देखिए आप, राजविलास की रचना किसने की थी? कवि मानसिंह, हेम कवि ने, सूर्यमल मिश्रण ने, कई जगह मिश्रण भी मिलता है, या फिर श्यामल दास ने। राजविलास ये महिला पर्यवेक्षक 2019 में पूछा गया है। तो उत्तर हो जाएगा यहाँ पर अपना एक नंबर, मानसिंह, कवि मानसिंह ने।
अभी भी आपने लाइक शेयर नहीं किया वीडियो तो ज़रूर कर दें, और पहली बार देख रहे हैं सब्सक्राइब कर लेना, घंटे के निशान को क्लिक कर लेना ताकि वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। सवाल है अपना, राजस्थान की प्रथम विधानसभा के अध्यक्ष थे, जो राजस्थान की प्रथम विधानसभा थे उसके अध्यक्ष थे शांतिलाल, नरोत्तम जोशी, रामनिवास मिर्धा, श्रीमती सुमित्रा सिंह। इनका शांतिलाल जी का पूरा नाम था शांतिलाल चपलोत। तो कौन थे? उत्तर हो जाएगा दो नंबर। राजस्थान की प्रथम विधानसभा के अध्यक्ष थे अपने नरोत्तम नरोत्तम लाल जोशी साहब। ठीक है, तो ये थे अपने विशेष प्रश्न। लाइक नहीं किया आपने अभी तक, लाइक करें, शेयर भी करें और सब्सक्राइब करके बेल आइकन को क्लिक कर लें अगर नहीं किया हुआ है तो, ताकि वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। फिर मिलते हैं, और Reet से संबंधित कंप्लीट चीज़ें हैं जो आपको प्लेलिस्ट में मिल जाएगी, वहाँ जाके देखिए। इंग्लिश का कंप्लीट सिलेबस है, साइकोलॉजी की टेस्ट सीरीज है, एसएसटी की unit wise topic wise test series है, और भी बहुत कुछ चीज़ें आपको मिल जाएगी। फिर मिलते हैं।